ओल इंडिया मजलिस इत्यादुल मुस्लिमीन गुलबर का डिस्टिक प्रिसिडेंट अब्दुल रहीम मिर्ची सेट की सदारत में एक मश्वरती जिलास और्गनाइस किया गया था जिसमें हिदराबाद करनाड़का के तमाम डिस्टिक और तालुका मायम प्रिसिडेंट, वा हिदराबाद करनाड़का से किसी भी दस कॉंस्टिटिउनसी से उमीदवार खड़े किये जाएंगे अब ये दस कॉंस्टिउनसी कौन से होंगे और किस कॉंस्टिउनसी से मजलिस जी सकती है ये फैसला गुलबर का बीदर, यादगीर और दीगर हिदराबाद करनाड़का क डिस्टिक और तालू का पिर्सिडंट को मिल कर तै करना होगा तमाम मजलिस के जिम्मेदारों ने अपने मशोरों से जिजलास के उन्वान पर बात की है आखिर में अब्दुल रही मिर्ची ने कहा हिदराबाद करनाड़का से मजलिस के दस उमीदवार खड़े कर जिताया जाएंगे और कुछ दिनों में बीदर से यादगीर तक पधियातरा रैली निकाली जाएगी जिसके जरिये डोर टो डोर लोगों से मुलाखात कर मजलिस से जोड़ा जाएगा इस विडियो स्पॉंसरे नौर्ट करनाड़का स्मोस्ट अवेटेड विंटेज रिट्रीट रिसोट इस नाव ओपनाट बिदर विल्लास अंकॉटिज़ पूल और कॉक्तिल लांज इंडोर गेंस बोट दाइनिंग, संसेट व्यूविवविविविविविविविविवि जडिके हमारी ख्यादत को उभारना है और हमारी ख्यादत को मधरूत करना है, चाहे हो प्राहिविव यू दिश्टिक लिवल पर हो चाहे तालुख लेल पर हो तो आज यही मकसد है हमारा इस जगे झमा होने का, एक हम हैदरबाद-करनाटक के अंदर, चुम से कम जो हमारा मकसद है हमारा जो क्वाम के अंदर जिसको हम तुफा देना चाह रहे हैं वो जो मकसद है यहां से हिदराबाद करनाटक से आठ दस जगे हम MLA कैंडिड जिता हैं और जो हमारे पॉर्लिमेंट सीट जो विदर की है वहां से मैनारेटी की सीट यानि के धलीट बैकवाड ओबी से तमाम लोग देख चुके हैं हमारे पास का जो गुलबरगे का जो एरिया था यहां से एक मुसलमान जिते थे वो भी खतम हो चुका है तो हम तमाम हैदराबाद करना टक विद और अपना मुझाहरा कीजिए कि हम एक वो कर जितानी की कोशिश करेंगे और चाखत देंगे और मजबूती देंगे अगर आज मुसलमान अगर नहीं समझा तो घर तक घुसके आपको निकाल के मारा जाएं माई किसी से डरतों नहीं, सिर्फ डरने वाला सिर्फ अल्ला से डरतों नहीं, ये हालात को बनाने वाले हम खुद हैं, ये हालात को बनाने वाले हमारे आमाल हैं, हम घर घर में चार अदमी हैं तो तीन बिकाओं हैं, एक अच्छा हैं, कई कई घरों में तो नौनो अदमी हैं, नो अदमी भीकाओं हैं कम से कम खर्च करके ज्यादा से ज्यादा फैदा एक एक ओट को पांच सो हजार अपर में भीक कर हमारे आज जो ये जो जूते खारे हम जो हमारे शरीयत के पर जो डाका दाले हैं सिर्फ हमारे आमालों के सुदा है हम समझ रहें खाली टूपी पे इनको नमाजां पड़को दाड़ी छोड़को आप वक्त नहीं है अब वक्त हमको इस देश में रहने का या ने रहने का वो वक्त है अगर आज हम नहीं समझे आज शिकातन करते बड़े हम 2023 में हालात कैसे होंगे आप देखेंगे 2024 में आप हालात कुछ समझ ने से कीए समझ समझने का भी टाइम ने रहेंगा आपको समझ रहेंगे मैं जिस असंबली कॉंशेसे से आया हूँ वहाँ पे 40% मिनर्टी सोठ है और मुसल्मानों का कसीर खयादत भी है तो इस बार जो है न असुद दिन अविशेसाब को हम गुजारिश कर रहे हैं इस महिफिल से कि हमनाबाद तालुखे के अंदर मजलिस इत्याद अलमुसलिबिन का कैंडिट को जो है न थहराने की कोशिश करे और पिछले कई दस साल से मजलिस का काम हमनाबाद तालुखे में हो रहा है अलम्दिल्ला दस साल से मजलिस वहाँ पर बहुत ही ख़दम जमा चुकी है आज कुल इन मजलिस इत्याद अलमुसलिमीन का एक इजलास हुआ जिसमें तमाम तालुखे जाद और डिस्टिक के सदरों को बलाया गया था इसलिए बलाया गया था कि हैधराबाद करनाटक के अंदर इन्शालला हमारी पार्टी के जानिब से नकीब मिलत के डिरेक्शन पर खायद मुतरम बेर्श्टर असद अवेसी साहब ने कहा कि हमें हैधराबाद करनाटक के अंदर दस जगें असंबली में थहरा करना है और एक पार्लिमेंट के अंदर थहरा करना है तो इन्शालला हम लोग तमाम जो तालुकी के सदर और डिस्टिक के सदर तीन डिस्टिक के सदर थे जिसमें मैं बिदर और यादगिर इन तमाम लोगों ने ये मशवरा दिया कि आने वाले वक्त हम कि जगे और कौन से तालोख में थारा करना है वह हम आज डिकलियर कर रहे हैं सबसे पहले मा सेडम की टीम का तहले दिल से शुक्र आदा करता हूँ कि वह बहुत ही महनत कर रहे हैं हमारे मौम्मद खादर साहब जो सेडम के सदर हैं, हमारे जाविश साब, हमारे आफ़ी साब, तमाम लोग, इन्हों ने सेडम को बहुत मदबूत खिले की तरह रखा है यमायम के लिए, तो इसी तरीक से तमाम तालुखों के लोगों से भी हम गुजारिश करते हैं, कि हमायम के, जो तालुख़ी के सदर, जो सक्रेक्रीटरी और टमाम औद्धाउं पर कि जो भी लोग हैं हमारे पार्टी के अंदर उन से अद्बन गुजरिश है कि आप मेहनत करें। आने वाले दिनों में हमारे हुकिक के लड़ाई लड़ने के लिए हमारे हक के लड़ाई लड़ने के लिए बैकवार्ट मैनारिटी ओबी सी तमाम लोगों के हक के लड़ाई लड़ने के लिए हमारे को यहां से नुमाइंदगी बेजना है इंशालला हम खायदे मौतरम का सपना जरूर पूरा करेंगे इंशालला इंशालला वो दिन दूर नहीं बहुत जल्द हमारे करनाटा का संबली के अंदर मंजली से तादूल मुसलिमीन के जानिए से नुमाइंदगी होगी और आवाज बुलंद होगी इंशालला आपके हुखक के लड़ए सिर्फ मंजली से तादूल मुसलिमीन लड़ते है ये जो मिटिंग हम जो रखे थे इसमें तमाम तालुकों के अंदर पध्यातरा करने का हमारा एक लक्ष रखा गया है तो इंशालला आने वाले दिनों में हम को हमारे तालुकों से जैसे जैसे डारेक्शन आएंगे हम तयार हैं विले तो उसके बाद हम इस काम को अंजाम देंगे इंशालला ये बिदर से यादगीर तक हम इसको पध्यातरा के शकल में एक रैली निकालने वाले है इंशालला बहुत जैल्द डेट आएंगे फिर एक मरतबा हमारा इजलास है उसमें ये तैप आएगा कि क्या डेट पे होंगा इंशालला पिर एक मरतबा आप लोगों से गुजारिश है कि आप हमारे साथ जुड़िए आपके खुक के लड़े लड़ने वाले सिर्फ मजलिस से तैदल मुसलिमीन है तो आप तमाम लोग हमारा साथ दीजैं इंशालला आपकी भरपूर नमाहिंदगी करेंगे मजलिस से तैदल मुसलिमीन करनाटक की एसमभली में शुक्रिया स्वालेकम